नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आइए आज बिहार के बड़ी खबरों को जानते हैं। खबर पूरे देश में अब बच्चों को लगेगी कोरोना वैक्सीन, भारत बायोटेक को मिले ट्रायल की मंजूरी।
जी
जी हां, डब्ल्यू एच ओ के एक्सपर्ट ने भारत को आगाह किया था कि अगर कोरोना की तीसरी लहर आती है तो उसमें बच्चों पर भी काफी प्रभाव पड़ सकता है। इसी कड़ी में अब एक बड़ा कदम उठाया गया है। कोरोना वैक्सीन से जुड़ी सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने भारत बायोटेक की कोवैक्सीन का दो से अठारह साल के बच्चों के ऊपर ट्रायल करने की सिफारिश की, जिसकी मंजूरी मिल गई है। ये क्लिनिकल ट्रायल पाँच सौ पच्चीस लोगों पर किया जाएगा। ये दिल्ली एम्स, पटना एम्स, नागपुर के एम आई एम एस अस्पताल में होगा। खबर, अब गांव की गलियों का भी होगा सैनिटाइजेशन, पंचायती राज मंत्री ने जारी किया आदेश। बिहार सरकार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा कि कोरोना महामारी का संक्रमण तीव्र गति से पंचायतों में बढ़ने के कारण बचाव हेतु सोडियम हाइपोक्लोराइड से पंचायत में उपलब्ध पंद्रहवें वित्त आयोग के अनटाइड अनुदान से सैनिटाइजेशन कराया जाना प्रभावीकारी कदम हो। उन्होंने कहा कि पंचायत सचिव की अपनी देखरेख में ग्रामीण क्षेत्र के धार्मिक स्थल, सामुदायिक भवनों, पंचायत सरकार भवनों, हाट बाजार एवं भीड़ भाड़ भरे क्षेत्रों को चिन्हित कर व्यापक पैमाने पर सैनिटाइजेशन करने का सख्त निर्देश दिया गया है।
होगा।
सड़क पर बेवजह घूमने वालों से वसूला जुर्माना, एसएसबी जवानों ने चलाया चेकिंग अभियान। जी हां, लॉकडाउन के गाइडलाइन की उपेक्षा करने वाले वाहन सवारों के अलावा बेवजह सड़क पर घूमने वाले लोगों को सबक सिखाने के लिए पुलिस जुर्माना वसूलने की कार्रवाई तो कर ही रही है, सुधार लाने का नया तरीका भी अपनाया है।
ज्ञान है।
बुधवार को आठवें दिन भी गाइडलाइन की उपेक्षा कर बेवजह सड़क पर घूमने वाले कुछ युवकों को पकड़े जाने पर बीच सड़क पर दंड स्वरूप उसे व्यायाम कराया, साथ ही सड़क पर सपाटा लगवाया गया, दंड बैठकी कराई गई।
गया।
इसके बावजूद भी सुधार नहीं लाने पर और कड़ी कड़े दंड भुगतने की चेतावनी देकर उसे छोड़ दिया गया।
और
साथ ही जिले में चलाए गए वाहन चेकिंग के दौरान लॉकडाउन का उल्लंघन करने के आरोप में वाहन सवारों से इक्यावन हजार रुपये जुर्माने की वसूली कर राजस्व संग्रह किए गए। यादव की गिरफ्तारी पर अकेले पड़े नीतीश कुमार, जेडीयू बीजेपी नेताओं ने उठाए सवाल, की ये मांग। जी हां, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व सांसद पप्पू यादव की गिरफ्तारी को लेकर अपने ही नेता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ हो गए हैं। सीएम के करीबी और जेडीयू नेता मोनाजिर हसन का कहना है कि पप्पू यादव की गिरफ्तारी जितनी निंदा की जाए वह कम है, वे गरीबों के मसीहा के तौर पर काम कर रहे थे। जेडीयू नेता हसन ने कहा कि गिरफ्तारी तो छपरा के डीएम और बीजेपी सांसद राजीव प्रताप रूडी की होनी चाहिए थी। पप्पू यादव मुश्किल समय में गरीबों की मदद कर रहे थे।
उनकी गिरफ्तारी निंदा का विषय है। वहीं दूसरे जेडीयू नेता विजेंद्र यादव ने भी पप्पू यादव की गिरफ्तारी पर कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की है। विजेंद्र यादव ने पूर्व सांसद की गिरफ्तारी को गलत बताते हुए कहा कि मानवता के आधार पर राजीव प्रताप रूडी को एक मिनट भी सांसद बने रहने का अधिकार नहीं है। पप्पू यादव को मानवता के आधार पर छोड़ देना चाहिए। एंबुलेंस मामले की जांच करके डीएम को बर्खास्त और सांसद को इस्तीफा दे देना चाहिए। पटना यूनिवर्सिटी में दाखिला प्रक्रिया मई के अंत में हो सकती है। जी हां, पटना यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने वाले स्टूडेंट का इंतजार अब जल्द ही खत्म होने वाला है।
शुरू।
कहा जा रहा है कि इस महीने के अंत में पटना यूनिवर्सिटी की दाखिला प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। आपको बता दें कि लॉकडाउन और शिक्षण संस्थान बंद होने के कारण पटना यूनिवर्सिटी की दाखिला प्रक्रिया पहले से ही एक महीने देर से चल रही है। बिहार इंटरमीडिएट पास करने वाले स्टूडेंट बेसब्री से दाखिले का इंतजार कर रहे हैं। इस साल 10 लाख स्टूडेंट ने बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की है। यूनिवर्सिटी के अधिकारियों का कहना है कि यूनिवर्सिटी के वीसी गिरीश चौधरी समेत कई कर्मचारी कोरोना संक्रमित है। इस कारण प्रशासनिक कार्य पूरी तरह से रुका हुआ है। बड़ी खबर, पटना की सड़कों पर नजर नहीं आएगी 130 पीली सिटी राइड बसें। जी हां, परमिट रिन्यूअल नहीं होने से अगले दो वर्षों में पटना की सड़कों से 130 पीली सिटी राइड बसें बाहर हो जाएगी। पटना शहर में इन दिनों 160 प्राइवेट सिटी बसें चलती है। इनमें 130 बसें 2006 से और 2008 के बीच डीटीओ में रजिस्टर्ड हुई है। चूँकि राज्य सरकार के दिशा निर्देश के अनुसार 15 वर्षों से अधिक पुरानी सिटी बसों का परमिट रिन्यूअल नहीं होना है, लिहाजा अगले दो वर्षों के दौरान जैसे जैसे इन बसों का परमिट लैप्स होते जाएगा, रिन्यूअल नहीं होने की वजह से ये राजधानी की सड़कों से बाहर होती जाएगी और केवल 30 बसें यहाँ सेवा देती नजर आएगी जो 2009 से 2017 में पंजीकृत है। खबर, पुलिस की कड़ाई देखकर बेवजह घूमने वालों के होश आए ठिकाने, एक दिन में वसूला सतासी हजार रुपये का जुर्माना। जी हाँ, लॉकडाउन का कड़ाई से पालन कराने के लिए संकल्पित पुलिस की कड़ाई को देखते हुए सड़क पर बेवजह घूमने वाले लोगों के होश ठिकाने लगने लगे हैं और उन पर अंकुश लग गया है।
जुर्माना।
गुरुवार को जिले के शहरी और ग्रामीण इलाकों में दिन भर सघन वाहन जांच अभियान चलाया गया, जिसमें जुर्माने के रूप में सतासी हजार रुपये राजस्व संग्रह किए। खबर, कोरोना के बीच बिहार में डराने लगा है चमकी बुखार। उत्तर बिहार में अब तक दो की जी हां, बिहार में कोरोना वायरस महामारी के बीच चमकी बुखार का कहर सामने आया है।
मौत।
राज्य के चार जिले मुजफ्फरपुर, वैशाली, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी में इसके मरीज सामने आए हैं। कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच चमकी बुखार ने स्वास्थ्य विभाग की टेंशन बढ़ा दी है। बताया जा रहा है कि विभाग की ओर से इस पर अलग से तैयारी शुरू हो गई है।
मिली है।
जानकारी के अनुसार उत्तर बिहार और पूर्वी चंपारण में चमकी बुखार के नए मामले सामने आए हैं। राज्य में अब तक 16 नए मरीज मिले हैं। हालांकि 10 नए मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं, जबकि 6 मरीज अभी भी भर्ती हैं।
राज्य में मुजफ्फरपुर जिले में सबसे अधिक मरीज सामने आए हैं। बिहार में अगले तीन दिनों तक रहेगा सुहाना मौसम, तेज हवा और बारिश ने दी गर्मी से राहत। जी हाँ, मौसम विभाग के अनुसार अगले दो तीन दिन के तापमान में राज्य में कोई बड़ा बदलाव नहीं होने की संभावना है, लेकिन बारिश या धूल या मेघ गर्जन की संभावना है। कोविड के भयावह दौर में बिहार अभूतपूर्व मौसमी उठापटक से गुजर रहा है। प्री मानसून से झमाझम बारिश हो रही है। अगले बहत्तर घंटे तक प्रदेश में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पुरवैया बहने के आसार है। इस दौरान कहीं मध्यम तो कहीं भारी बारिश का पूर्वानुमान भी है। मेघ गर्जन के साथ ठनका की भी आशंका है। नदी में शवों के बहाने पर मानवाधिकार आयोग सख्त, बिहार और उत्तर प्रदेश सरकार को भेजा नोटिस, चार हफ्तों में मांगा जवाब। जी हाँ, गंगा नदी में सौ से ज्यादा शवों के बरामद होने के बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग सख्त हो गया है। आयोग ने बिहार और उत्तर प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया है। पूछा है नदी में शव कहां से आए। आयोग ने भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय को भी नोटिस भेजा है। सभी को चार सप्ताह के भीतर जवाब देने को कहा गया है। हमारे और लॉकडाउन के बीच अब रुलाने लगा है सरसों तेल और रिफाइन, आसमान छू रही है कीमतें। जी हाँ, लॉकडाउन की इस मार से फिर एक बार खाने पीने की सामान और पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने लगे हैं। हर घर में उपयोग किए जाने वाले सरसों तेल के दाम में बेतहाशा वृद्धि हो गई है। तेल के बढ़े हुए दाम के कारण अधिकांश रसोई घरों में तेल बाहर होता जा रहा है। पाँच लीटर तेल का मूल्य जहां पहले चार सौ चालीस रुपये था, वहीं अब इसका मूल्य बढ़कर आठ सौ रुपये हो गया है। इतना ही नहीं, पेट्रोल डीजल की भी दाम आसमान छू रही है। महंगाई की मार झेल रही महिलाओं ने खाद्य पदार्थों में तेल का उपयोग कम कर दिया है। खबर, अब एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए कोरोना टेस्ट जरूरी नहीं, स्वास्थ्य मंत्रालय की नई गाइडलाइन जारी। जी हाँ, देश में कोरोना संक्रमण का आंकड़ा अभी 21 प्रतिशत है, लेकिन देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में गिरावट आई है और राज्यवार आंकड़ा देखें तो मामलों में गिरावट साफ नजर आती है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कल यह स्पष्ट किया है कि एक राज्य से दूसरे राज्य के लिए कोरोना की आरटीपीसीआर टेस्ट की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से कल यह कहा गया है कि कोरोना के मामले 18 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में घटे हैं। वहीं 13 राज्यों में एक लाख से अधिक कोरोना के एक्टिव केस हैं।